बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes पे आप सभी का स्वागत है। बाणभट्ट का जीवन परिचय एवं शैली लेकर आए हैं हम आज, और साथ में इनकी रचनाओं के भी नाम बताएंगे और साथ में इनकी विशेषताएं भी, काव्य के सौंदर्य भी बताएंगे। अच्छा, इससे पहले एक सूचना ये है कि चंद्रापीड कथा 10 भागों में हमने एक प्लेलिस्ट में डाल रखी है, आपको वो देख लेनी है। चंद्रापीड कथा के ही अंतर्गत ये आपका बाणभट्ट का जीवन परिचय है, और फिर चंद्रापीड, पत्रलेखा, kadambari, महाश्वेता, ये चार चरित्र चित्रण भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो चार चरित्र चित्रण भी हम दे देंगे आपको। इसलिए आप सभी से मैं ये एक निवेदन करता हूं कि इसे देखने से पहले चंद्रापीड कथा पूरी देख लीजिए, या फिर इसको देखने के बाद पूरी चंद्रापीड कथा देख लीजिए। हालांकि ये देखना तो शुरू में चाहिए, ठीक है। तो आप देखिए, बहुत ही सटीक तरीके से, बहुत ही संक्षिप्त तरीके से तुरंत याद हो जाएगा, ऐसा हमने तैयार किया है। और एक बार शेयर कर देना लोगों को। बाणभट्ट जीवन परिचय एवं शैली, जैसा कि प्रश्न में पूछेगा आपसे कि बाणभट्ट का, और ये तो आना ही है, ठीक है, इसमें ये दो राय नहीं है, इसमें बिल्कुल आना है क्योंकि यही आता है। अब जब कुछ और है ही नहीं तो आएगा क्या, इसलिए लेखक का जीवन परिचय जरूर आता है। तो बाण का ये वाला प्रश्न जरूर आएगा, इसको 100 नहीं 200% श्योर हो जाइए, ये तो आना ही है, क्योंकि इसके अलावा क्या आएगा जब है ही नहीं कुछ और, तो ये आएगा, ठीक है। तो जीवन परिचय आप हेडिंग डाल देंगे, लिखेंगे संस्कृत कवियों का जीवन परिचय पूर्णतया स्पष्ट नहीं है। भाई जितने भी संस्कृत के महाकवि हुए हैं, किसी का जीवन समाचार शुद्ध रूप से हमें नहीं मिलता है कि आखिर उनका जीवन कैसा था, क्या थे वे, कहाँ रहे, कहाँ पैदा हुए, कब पैदा हुए। इन सब बातों को केवल एक कयास, केवल एक कयास के द्वारा भी, एक अनुमान के द्वारा ही हम लिखते हैं, तो ठीक उसी प्रकार है। फिर भी कुछ साक्ष्यों के आधार पर स्पष्ट करने का प्रयास किया जा सकता है, ठीक है। कुछ साक्ष्य, जैसे कि महाकवि बाण चित्रभानु के पुत्र थे, बिल्कुल श्योर। अच्छा, ये चित्रभानु के पुत्र थे और महाकवि बाण के पुलिन भट्ट, एक पुलिंद भट्ट पुत्र थे, ठीक है। तो बाल्यावस्था में ही माता राजदेवी की मृत्यु हो गई। तो माता कौन थी? राजदेवी। पिता कौन थे? चित्रभानु। तत्पश्चात पिता ने ही इनका लालन पोषण किया, पालन पोषण किया, लालन पालन किया। और जब 14 वर्ष के थे तभी पिताजी भी चल बसे, अर्थात पिताजी का भी देहावसान हो गया। पिता की मृत्यु के पश्चात मित्रों के साथ ये भ्रमण पर निकल गए। इस भ्रमण के समय में विभिन्न गुरुकुलों में अध्ययन किया, यानी बहुत सारे गुरुकुलों में, बहुत सारी विद्यापीठ में घूमते हुए ये पर्यटन कर रहे थे, इधर उधर स्थानों का, महान स्थानों का। तो वहीं पर इन्होंने क्या किया, बहुत सारी विद्याओं का अध्ययन किया, संस्कृत भाषा का अध्ययन किया, व्याकरण का अध्ययन किया। विद्वानों की संगति से विषयों में पारंगत हो गए, विभिन्न विषयों में पारंगत हो गए।
भ्रमण के समय सांसारिक अनुभव एवं प्राकृतिक दृश्यों का अनुभव प्राप्त करते हुए घर लौट आए। बाद में हर्षवर्धन ने इन्हें सभा पंडित नियुक्त कर दिया है। अगर ये वाली पीडीएफ आपको पानी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आप वहाँ से नहीं ले पा रहे हैं तो double eight seven four seven two double five one four पे आप हमें चैट कर सकते हैं और मांग सकते हैं। लेकिन नाम जरूर लिखिएगा कि मुझे बाणभट्ट की पीडीएफ चाहिए, यूँ ही पीडीएफ मत लिखना। इनके समय के बारे में, ठीक है, तो पता चल गया जीवनचर्या एक बार फिर से देख लो। माता कौन थी? माता राजदेवी और पिता चित्रभानु थे, ठीक है, ये ध्यान रखना। <clears throat> समय अगर हम इसका देखें तो कुछ साक्ष्यों के आधार पर बाण का समय स्पष्ट किया जा सकता है, ठीक है। कुछ साक्ष्य ऐसे हैं, कुछ ऐसे प्रमाण हैं जिनके आधार पे हम कह सकते हैं कि इनका जन्म लगभग इधर हुआ होगा। तो लगभग की बात है सब में, तो कुछ साक्ष्यों के आधार पर बाण का समय स्पष्ट किया जा सकता है। हर्ष का राज्याभिषेक, जैसा कि ये हर्ष के सभा पंडित थे, राजा हर्ष के सभा पंडित थे, तो राजा हर्ष का जब राज्याभिषेक हुआ था अक्टूबर 606 ईस्वी में, कब हुआ था? अक्टूबर 606 ईस्वी में राजा राज्याभिषेक हुआ था। तो मृत्यु 648 में उसकी हुई थी, किसकी? महान हर्ष की। तो हर्ष की मृत्यु जब 648 में हो गई और 606 में हर्ष का राज्याभिषेक हुआ, तो 606 और 48 और यहीं पर वे रहे। कौन? जब सभा पंडित थे, और हर्ष जब जीवित था तभी तो सभा पंडित थे, तो इसी के जीवन काल में वो भी रहे। तो अतः इस आधार पर कहा जा सकता है कि बाण का समय सातवीं शताब्दी ईस्वी का पूर्वार्ध माना जाता है, ठीक है, मानना चाहिए। सातवीं सदी ईस्वी का पूर्वार्ध का मतलब है साढ़े छह के आसपास, ठीक है, 650 ईस्वी के आसपास ही इनका समय माना जाता है। अब महाकवि बाण की कृतियों का उल्लेख कीजिए हेडिंग डाल के, तो इनकी दो कृतियाँ बहुत ही प्रसिद्ध हैं। पहली है हर्षचरित, ठीक है, हर्षचरित आठ उच्छ्वासों में विभाजित है, आख्यायिका विधा की रचना है, बाण की आत्मकथा एवं हर्ष का जीवन चरित्र वर्णित है, इतना आप लिख देंगे, ठीक है। हर्षचरित में क्या है? हर्षचरित में तो एक प्रकार से हर्ष का जीवन चरित्र वर्णित ही है और साथ में बाण की आत्मकथा भी है, ठीक है। उच्छ्वास कितने हैं? आठ, ध्यान रखिएगा। kadambari ये एक कथा है, kadambari एक क्या है? कथा है, जो आप पढ़ते हैं चंद्रापीड कथा। इसके दो भाग हैं, पूर्व पीठिका और उत्तर पीठिका, ठीक है, दो भाग हैं इस चंद्रा kadambari के। और तीसरी रचना इनकी है चंडी शतक। तो आप एक ट्रिक से याद कर सकते हैं, बाणभट्ट चहका, चहका आप करिएगा तो चा से चंडी शतक, हा से हर्ष चरित्र और का से कादम्बरी, तो चहका याद कर लीजिए, बाणभट्ट चहका। तो तीसरी रचना आप चंडी शतक मानिए, जिसमें सौ श्लोकों में माँ भगवती दुर्गा की स्तुति की गई है। और अन्य दो रचनाएं हैं, मुकुट ताड़ितक, ठीक है, मुकुट ताड़ितक इनकी एक है और एक पार्वती परिणय है। मुकुट ताड़ितक और पार्वती परिणय दो और रचनाएं मिलती हैं, कुल मिला के पांच छह रचनाएं इनकी हैं, ठीक है। तो याद हो गया होगा हर्षचरित, कादम्बरी, चंडी शतक, मुकुट ताड़ितक और पार्वती परिणय। परिणय में तो जानते हो शादी विवाह की बात होती है, है ना। चलो, बाण की काव्य शैली की, अगर बाण की शैली एवं काव्य सौंदर्य की हम बात करेंगे तो बाण संस्कृत गद्य के मूर्धन्य सम्राट हैं। थोड़ा सा दो तीन लाइनों में आप लिखेंगे, फिर इनकी परिचय शुरू करेंगे। तो बाण संस्कृत गद्य के मूर्धन्य सम्राट हैं। गद्य पद्य दोनों में इन्होंने पांडित्य प्रदर्शन एवं चमत्कारपूर्ण वर्णन किया है, यानी गद्य और पद्य दोनों में सिद्धहस्त थे। इनकी रीति की हेडिंग डालेंगे, कौन सी रीति यूज की है बाणभट्ट ने। तो बाणभट्ट की रीति कौन सी है? पांचाली रीति के कवि हैं। कौन सी रीति के? पांचाली रीति के कवि हैं। कौन? बाण। पांचाली का अर्थ है विषयानुरूप शब्दावली, जैसा विषय वैसे शब्दों का प्रयोग, ठीक है। तो पांचाली का अर्थ क्या है? जैसी विषय वैसी, जैसी विषय वैसी शब्दावली, यही पांचाली रीति है और बाण में यही दिखाई देता है बाण की रचनाओं में। अब हम शैली की बात करते हैं तो बाण की रचनाओं में दीर्घ समासा, अल्प समासा और समास रहिता तीन प्रकार की शैली का प्रयोग हुआ है, ठीक है। इन तीनों, वैसे तो चार शैलियां प्रचलित थीं उस समय में, लेकिन इन तीनों का प्रयोग बाण ने अपने काव्य और गद्य में किया है। शैली के दर्शन होते हैं हमको कौन कौन सी? अल्प समासा, समास रहिता और दीर्घ समासा। इन तीन शैलियों के दर्शन होते हैं, परंतु इसमें कारण ये है कि किसी भी एक शैली को लेकर के बाणभट्ट नहीं चले, किसी भी एक शैली पर जोर बाणभट्ट ने बिल्कुल नहीं दिया है। तीनों शैलियों का प्रयोग तो किया अपने काव्य गद्य में, परंतु किसी एक पर जोर नहीं दिया। अब देखिए भाषा, बाण की भाषा कैसी है? भाषा तो संस्कृत ही है, लेकिन वो कैसी संस्कृत है? भाषा का अविच्छिन्न प्रवाह एवं कोमलकांत पदावली का प्रयोग बाण ने बड़ी ही चतुराई से किया है। ये लिखेंगे कि भाषा का अविच्छिन्न प्रवाह, अविच्छिन्न जिस जो अटूट प्रवाह आप कह सकते हैं, अविच्छिन्न प्रवाह यानी अटूट प्रवाह, एवं कोमलकांत पदावली, कोमल और सुंदर पदावली का प्रयोग बाण ने बड़ी ही चतुराई से किया है। इसलिए बाणोच्छिष्ट जगत सर्वम कहा भी गया है, अर्थात संपूर्ण संसार बाण की जूठन मात्र है, ठीक है।
तो अलंकार क्या है? अलंकारों में बाण ने श्लेष, अर्थापत्ति, विरोधाभास आदि अलंकारों का सुंदर प्रयोग अपने काव्य भाषा में किया है। और रस देख लीजिए, रस हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे बाण श्रृंगार रस में सिद्धहस्त हैं। जितना सुंदर वर्णन वियोग यानी विप्रलंब श्रृंगार का किया है अपने काव्य में, उतना ही वर्णन सुंदर ढंग से संयोग श्रृंगार का भी किया है। अतः स्पष्ट है कि बाण संस्कृत भाषा के महाकवियों में अग्रगण्य हैं। बाणोच्छिष्टम जगत सर्वम, यह उक्ति भी सत्य सिद्ध हो जाती है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे लिखना है बाण की जीवन शैली, कृतियाँ, रचनाएं, ठीक है, कहाँ से शुरू करना है और कैसी हेडिंग्स पड़ेंगी। बिल्कुल सटीक और संक्षिप्त है। आप सभी दोस्तों में बांट दीजिएगा, ये प्रसाद है, ये संस्कृत का प्रसाद है। और कुछ बच्चे जो हैं हिंदी लिए हुए होते हैं और वो सोचते हैं कि ये संस्कृत मुझे पढ़नी नहीं। जिन बच्चों ने एक विषय के रूप में संस्कृत ले रखी है, मूल संस्कृत विषय, उनके लिए ये हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है, संस्कृत विषय। और बाकी संस्कृत दिग्दर्शिका में ये नहीं है, ठीक। तो बिल्कुल भी ये ध्यान ना दें कि संस्कृत दिग्दर्शिका में ये है, नया पाठ जुड़ा है, बिल्कुल नहीं, कंफ्यूज मत होइए। तो संस्कृत वाले तो जानते ही हैं कि संस्कृत में पढ़ना है, लेकिन जो संस्कृत नहीं लिए हैं बच्चे, जो हिंदी में वो समझ रहे हैं, वो बिल्कुल गलत समझ रहे हैं। हिंदी में ये नहीं पढ़ना, हिंदी के सिलेबस ये नहीं, ये संस्कृत है, ओनली संस्कृत जिन्होंने ले रखा है अलग विषय के रूप में, ठीक है। चलो।